नमस्कार एंड वेलकन टू वर्लफेर्स मैं हूँ प्रशान दवन आउ टर्की आज के समय लिटरिली जल रहा है इनके बहुत बड़े एरिया में मैसिव फायर्स लग चुकी है और यहाँ पर आप देखोगे आर्टिकल है थ्री ओल्रेडी डेड और करीब बताय जा रहे हैं क 70 से लेकर 80 लोग badly injured है यह hospital में है और लग रहा है कि मृतकों की संख्या यहाँ पर काफियर तक बढ़ेगी ड्रा दने वाली बात यहाँ पर यह है कि forest fire इनकी अभी भी control में आई नहीं है बहुत ही बड़े scale पर आप देखोगे social media पर इस type के posters लोग distribute कर रहे हैं कि pray for Turkey यह जो इनके districts हैं यह आज के समय literally they are burning Turkey itself is burning और यह आप देख पाओगे यह images आज के समय निकल के आ रही है from Turkey Australian forest fire की काफियर तक यह याद दिलाती है मगर जिस तरीके से रहायशी इलाकों के करीब आग लगी है उसकी वज़े से यहाँ पर human death toll काफी ज़रा है कई videos यहाँ से निकल के ना सिर्फ Turkish नागरिगों की even Russian tourists की रश्या यहाँ पर काफिया तक invested है क्योंके जिन इलाकों में आग लगी है वहाँ पर काफी सारे Russian tourists जाते हैं चुटियान आने के लिए तो रश्या ने यहाँ पर firefighters, air support और evacuation करने के लिए अपने नागरिगों की evacuation करने के लिए बहुत support इसका reason क्या है, इंडिया के लिए यहाँ पर क्या क्या lessons है, मगर सिंस यहाँ पर हम बात ही करने है Turkey की तो आपसे मैं question पूछूंगा के Turkey में एक lake है जो recently काफिया तक news में थी इस lake का नाम है Salda Lake, इस lake को काफी बार क्या कहा जाता है मीडिया में, Moon on Earth, Mars on Earth, Venus on Earth या फिर Mercury on Earth, comment section में करो answer, सही answer मैं आपको दूँगा वीडियो के अंथ में, लेगो पहली बात तो यह आग टर्की में लगी कहाँ पे है, मैं आप देख लो तो यहाँ पर आप अगर देखोगे, यह जो टर्की का यह वला portion है जो इनका western और southern पार्ट है, यहाँ पर लगी है यह आग और यह पर यह टर्की के लिए कि जो इनका बहुत सारा forest cover है यहाँ पर, इस area में अगर एक चिंगारी भी लगती है, बहुत ही कम scale पर अगर यहाँ पर start होती है, तो बहुत जल्द जो यहाँ पर winds आती है from the Mediterranean, यह winds इस आग को बहुत ही त्यजी से फिला देती है, क्योंकि wind speeds यहाँ पर होती है, around 50 km NR की, और इस case में भी Turkey की सरकार अभी के लिए यह suspect कर रही है, कि यह किसी की शरारत है, इतने बड़े scale पर natural causes की वज़े से Turkey में आग लगती नहीं है, इवन दो यहाँ पर temperature काफी बार 40 degree के आसफार भी पहुत जाते हैं, तो arson attack की यहाँ बात की जा रही है, क globally एक trend चल रहा है कि लगातार, forest fire increase ही हो रही है, चाहे Australia हो, India हो, US, even Turkey, हर जगा हम देख रही है कि forest fire बढ़ रही है, और इसके पीछे climate change का भी reason है, इस पर एक बहुत यह अच्छी report पब्लिश करी थी, WWF ने, World Wildlife Federation ने 2017 में, report का नाम है, forests a blaze, cause and effects of global forest fires, इसमें लोने यह बताय था कि देखो, Turkey में छोटे level पर, because of natural causes, because of heat, यहाँ पे 2000 forest fire लगती है, मगर जब भी Turkey में, Syria में, बड़े scale की fire लगती है, तो इसके पीछे 99% of the times reason होता है, human error का, यहाँ आप देखो कि report का page है, causes, forest fires in Mediterranean country, Turkey भी जैसे मैं आपको map निखाया था, यह है एक Mediterranean देश, यहाँ पे Almost exclusively, human induced fire होती है, या तो by accident, या फिर intentionally, हाँ अगर एक बार जब यह fire लग जाया, उसके बाद फिलाने का काम जो है, उसमें काफी बड़ा role play करता है, climate change, यह समझाता हूँ आपको कैसे, देखिए, long summer, लंबी गर्मी दुनिया भर में बन गया है, एक नया नॉर्मल, पहले क्य अगर कुछ हता गर्मी पड़ रही है, eventually बारिश यहाँ पर होती थी, और अगर forest fire का issue है, humidity का issue है, nature अपने आप control कर लेती थी, अब क्या हो रहा है, कि since ocean के temperature लगातार बढ़ रहे है, पूरी धर्ती का ही तापान लगातार बढ़ रहा है, उसकी वज़े से बारिश हो गई है अब काफी हतक erratic, मतलब कि बहुत लंबे समय तक बारिश नहीं होगी, फिर अचानक से 2-3 दिन में इतनी बारिश होगी कि बार आ जाएगी, तो टर्की में भी यहाँ पर सेम केस है, अगर यहाँ पर नॉर्मल रेनफॉल होता, तो अपने आप यह जो forest fire है, यह control में रहती, फिर इस सब के लावा एक बहुत बड़ा issue यह भी है, कि long summer की वज़े से humidity बहुत बढ़ जाती है, और उसकी वज़े से काफी बार strong dry summer winds आती है, फ्रांस से, स्पेन से, यूरोप के और एरिया से, जिसकी वज़े से याग तरीश से फैलती है, इसको यह लोग कहते हैं, मिस्त में कहते हैं, कि लू चल रही है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, humidity होती है, उस टाइम जो हवा चलती है, उसको कहते हैं, लू, Gulf countries में सको कहते हैं, सिमोन, New Zealand में सको कहते हैं, नॉर्वेस्टर, और यूरोप में सको कहते हैं, मिस्तरल, US, कनड़ा में सको कहते हैं, च होती जा रही है, और जो forest fire की problem है, ऐसानी है, कि यह सिमित है, सिर्फ Australia तक, या फिर Turkey तक, या फिर एवन कुछ तक आप कह सकते हैं, रश्या तक, इंडिया में भी recently देखा गया, कि उत्राखंड में कई महीनों तक forest fire चलती रही, इसको हम properly control करनी पाये थे, और scientists इस चीज़ क लेकर बहुत ज़्या चंते थे, लगातार इंडिया और नेपाल में, जो forest fires लग रही हैं, उसकी वज़े से scientists ये कह रहे हैं, कि climate change और ज़्यादा बढ़ेगा, ये एक vicious cycle होती है, ये आपको समझाता हूँ कैसे, imagine कर ये अपने mind में, एक बहुत ही बड़े area में, लगातार ज से जलाओगे, तो क्या emit आप करोगे, obviously बात है, आप बहुत ज़्यादा mega ton carbon यहाँ पर emit करोगे, और उत्रा खंट की जो आग लगी है recently, उसमें रिखा गया कि 0.2 mega ton carbon यहाँ पर release किया गया था, और उसके पहले आप अगर देखो तो 2016 से लेकर 2021 तक various countries में, जो forest fire लगी है, उ इसकी वज़े से क्या होगा, धर्ती का तापपान और बढ़ेगा, तो यह एक vicious cycle है, जितनी बार forest fire लगेगी, आप anticipate कर लीजिए, उसके बाद अगले साल, और भी ज़रा आपको खराब सीन देखने को मिलेंगे, तो देखिए इसका solution क्या है, solution बहुत ही simple है, climate change को रोको, climate change per action लो, various countries हैं यहाँ पे, जो आज भी properly climate change को रोकने के लिए काम करनी रही, तो यह तो हो गया macro level का solution, बड़ा solution इसमें time भी लगेगा, छोटा solution यहाँ पर यह हो सकता है, कि बहुत से countries आज के समय यूज़ कर रहे हैं, fire resistant trees, for example, coast life oak trees है, American mountain ash tree है, यह दुनिया पर में कावी famous हो नहीं है, क्योंकि इन पर इतनी आग लगती नहीं है, आग obviously बात है, जब आप कोशिश करोगे लगी जाएगी, मगर on an average, यह ज़्यादा resistance दिखाते हैं to fire, तो देखिए, जो दरेशर टर्की में दिखे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, कि उस level की forest fire, कल को भारत में, नेपा जाके जो और countries हैं, वहाँ पर भी हो सकती है, यह एक ऐसी reality है, जिसको हम जतना ignore करेंगे, यह हमारे सामने उतनी problems create करेगी, eventually we will have to deal with this, वापस आते हैं अमने question पे, कि Turkey की जो Salda Lake है, इसको काफी बार क्या कहा जाता है, तो सही उत्तर यहाँ पे है, option B, Mars on Earth, क्योंकि Salda Lake भी ए एक meteor गिरा होगा, जिसकी वज़े से यहाँ पे एक lake form हो गई, और इसको काफी बार compare किया जाता है, Mars के Jezero crater से, तो NASA भी Mars में जब भी कोई mission भेजता है, कोई rover भेजता है, उससे पहले, यह कुछ आप कह सकते हैं, trials करते हैं, practice करते हैं, near the Turkish lake, और finally आपे मैं यह वियाड कर करते हैं, before the prices increase, simply जाओ on academy.com पे यहाँ फिर comment section में मैंने pin कर रखा होगा link, वहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, और यहाँ पे जो भी course आपको purchase करना है, SSC, UPSC, bank, आप purchase कर सकते हैं, यह course जो UPSC course है, यह 24 महिने का आपको पढ़ेगा, for just 3000 rupees per month, मगर यह price कभी भी पे मत कर देना, use करो यहाँ पे promo code PD10, and the prices will fall, or by the way, इस course के साथ, आपको 10,000 rupees worth test series भी फिरी में लेगी, UPSC test series, absolutely free of cost by an academy, so use the code PD10, and save money, इसी note के साथ, यह है video कांथ, thank you for listening, and as always, God bless you all. कर दो